So hello everyone, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि आपको करेले के साथ क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए। वैसे तो करेला हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है और डायबिटीज़ यानी शुगर के पेशेंट के लिए करेला किसी वरदान से कम नहीं है। जिनको भी शुगर या फिर डायबिटीज़ की बीमारी है वो लोग अगर करेले का सेवन करते हैं तो उनके बॉडी में इंसुलिन की जो मात्रा है वो काफ़ी अच्छी रहती है, उनका शुगर जो है कंट्रोल में रहता है। करेला में काफ़ी ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं, विटामिन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, मिनरल्स काफ़ी कुछ प्रेजेंट होता है जो कि बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। करेला खाने में कड़वा ज़रूर होता है लेकिन इसके फ़ायदे काफ़ी अनेक हैं। अब बात आती है कि करेले के साथ आपको क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए। यहाँ पर करेले की प्रकृति कुछ ऐसी है कि इसको कुछ चीज़ों के साथ आपको नहीं खाना चाहिए। अगर आप खाते हैं तो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है और लाइफ टाइम तक आपको ये नुकसान झेलना पड़ सकता है। तो कौन कौन से नुकसान हैं और किन चीज़ों के साथ आपको करेले का सेवन नहीं करना चाहिए, आइए जानते हैं। उसमें जो सबसे पहला है मूली। मूली के साथ आपको करेले का सेवन नहीं करना चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार ऐसा माना जाता है कि करेले और मूली का सेवन जब हम करते हैं, या फिर मान लीजिए आपने करेले की सब्जी अभी खाए और मूली आपने आधे घंटे बाद खा लिया, ऐसा भी आपको नहीं करना है, फिर भी आपको उतना ही नुकसान करेगा। या तो आप मूली खाइए या तो आप करेला खाइए। अगर आप दोनों के खाने के बीच में आप 3 से 4 घंटे का टाइम गैप नहीं रखेंगे तो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। आपको सांस की समस्या तक हो सकती है और साथ ही हृदय के लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक होता है। तो अगर आप करेले और मूली को एक साथ सेवन करते हैं तो आपकी बॉडी को ये दो काफ़ी बड़े नुकसान हो सकते हैं और पेट में तो दिक्कत होगा ही, और भी काफ़ी अन्य नुकसान हो सकते हैं। इसलिए करेला और मूली का सेवन आपको एक साथ नहीं करना है। दूसरा बात करें आम। करेले के साथ आपको आम का सेवन भी नहीं करना है। आम जो है वो मीठा होता है और करेला जो है वो कड़वा होता है। तो अगर आप इन दोनों का सेवन एक साथ करेंगे तो आपके बॉडी के लिए नुकसान हो सकता है। आप कच्चे आम का इस्तेमाल कर सकते हैं। करेले की सब्जी बनाते वक्त कच्चे आम उसमें डाला जाता है, वो आपकी बॉडी के लिए नुकसान नहीं करेगा। लेकिन जो आम पका हुआ है, आपने करेले की सब्जी खाई और उसके साथ आपने आम भी खाया तो आपकी बॉडी के लिए नुकसान हो सकता है। आपके पेट में अपच की समस्या रह सकती है, एसिडिटी काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, आपको अल्सर तक की भी बीमारी हो सकती है। इसलिए आपको करेले के साथ आम का भी सेवन नहीं करना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। यहाँ पर जो तीसरा है, करेले के साथ आपको दूध का सेवन नहीं करना है। आयुर्वेद के अनुसार दूध के साथ नमक का भी सेवन नहीं करना चाहिए और karela तो फिर भी काफ़ी ज़्यादा कड़वा होता है, तो आप दूध और karela का सेवन एक साथ आप मत करिए। जिस दिन आपने करेले की सब्जी खाई है रात में, उस दिन आपको दूध का सेवन नहीं करना है। अगर आपने करेले की सब्जी दोपहर में खाई है तो आप रात में दूध का सेवन कर सकते हैं। अगर आप इन दोनों का सेवन एक साथ करते हैं तो आपकी स्किन में प्रॉब्लम हो सकती है, दाग धब्बे हो सकते हैं, आपके चेहरे पर भी दाग धब्बे हो सकते हैं, जो कि आपको लाइफ टाइम के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है कि करेले के साथ आपको दूध का सेवन नहीं करना है। इस चीज़ का आप काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखिए। तो यहाँ पर इस वीडियो में हमने जाना कि करेले के साथ आपको क्या क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। मूली, आम और दूध, ये तीन चीज़ें हैं। इन तीनों चीज़ों के साथ आपको करेले का सेवन नहीं करना है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें और ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। So thank you so much for watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।